आधर्निय पेंका गांधी जी, आधर्निय मुक्हमंत्री अशोग गैलोत जी, हमारी अध्ध्यक्ष लोटास्रा सॉहाब, विदान सभा के अध्यक्ष ईपी जोशी जी, अमारे प्रभारी रन्नावा साहब, हभी आपके बीच मुशन दे रहे ही थी, हमारी छेत्रि विधायक मंतरी मंपा जी मुराई मीना साभ परसालियाल मीना जी खटाना जी जिले के सभी विध्यायक मंज परौपस्थित हمारी अमिर्ता जी बाकी सभी हमारे मंतरी विधायक नेतागं पार्टी के पततिकारी गarten युवा क likely के मैला कॉंगरेस के सेवादल के सभी नेटागं जो आज म बहुत स्वागत करता हूँ प्रेंका जी आज यहाँ पर आई है हमको संदेश देने के लिए और राजिस्थान के अंदर जो चुनाव होने वाले हैं किन मुद्दों पर हम आगे बढ़ रहे हैं हमारी पार्टी की सोच क्या है और किन मुद्दों को लेकर हमारी पार्टी हमारा संग्ठन आने वाले चुनाव को जीतने जा रहा है किन मुद्दों को रिखांकित करना है इस पर आधरनिय प्रेंका जी हमारी आपको अपनी बात बताएंगी साथियों यह सिक्राय विधान सबाच्छेत यह दोसाजिला यह पूरा इलाका है यहां के छेत के लोगों ने हमेशा से कॉंग्रेस पार्टी का साथ दिया है और कॉंग्रेस पार्टी ने जो विकास प्रगती लोगों के देखरे 36 कौमों को प्यार और प्रेम देकर आगे बढ़ाने का काम किया है मुझे गर्व है कि इस जिले से यहां का सांसद में आपके बीश में रहा हूँ और आपने हमेशा हमारे हाथ की पहचान है इस हाथ की पहचान को आपने हमेशा बरकरार रखा और हमेशा वोट और समर्थन देकर हमको ताकत दी है प्रेंका जी आज यहाँ पर हमारी सरकार है केंद में बाजपा की सरकार है इस पूरे 12-13 जलों के अंदर जो हमारी E.R.C.P की योजना थी जो बाजपा के काल में बनी थी इन 5 सालों में हमारी सरकार ने उस पर काम किया है लेकिन यहां के लोगों को यहां के जनता को यहां कर विशेशूप से किसानों को जो दिक्षणों का सामना करना पड़ रहा है वो सिर्फ इसलिए करना पड़ रहा है कि केंद की सरकार बेद भाव की बावना से काम कर रही है केंद की सरकार में 25 के 25 मंतरी भाचपा के हैं पूर मंत्री मोदी जी ने अजमेर में आकर राजिस्थान मर एक नहीं दो दो बार कहा था कि ERCP की परियोजना को हम राष्ट परियोजना गोशित करेंगे अब उनके मंत्री और सांच उनकी सरकार सिर्फ कॉंग्रेस की सरकार यहां पर है इसलिए हमारे केसालों के साथ बेदबाव क कर रहे हैं इसरदा की योजना हो पानी के परियोजना हो पेजल के परियोजना हो हमारी सरकार ने बहुत अच्छा काम छेत्र में किया है और अभी भी जो DPR बना है उसमें छेत्र के अगर कोई गांव पंचायत रह गए हैं हमारी सरकार दुबारा बनेगी उन गांव पंचा जी और अधर ने राहूल गांदी जी तेलंगाना में थे एक दिन पहले वहां पर सब लोग मान चुके हैं कि कॉंग्रेस की लहर चल रही है प्रचंड बहुमत के सार हम तेलंगाना में सरकार बनाने जा रहे हैं मत्य परदेश में बनाएंगे शत्तित कड में रिपीट करेंग और राजेस्थान के अंडर जो तीस साल की परिपाटी होती आई है कि पांच साल बीजेपी और पांच साल कांग्रेस इस परिपाटी को तोड़ना पड़ेगा बेनो भाईयों इस काम को आप लोग कर सकते हो दोसा जिला कर सकता है सिकराय के लोग कर सकते हैं और आप लोगो पर मैं ऐसा मानता हूं कि मेरा एक विशेश अधिकार है इस छेट के लोगों ने इस जिले के लोगों ने हर कौम बिर्रादी धर्म के लोगों ने हमेशे हमको विशेश आशरवाद दिया है मैं पहली बार यहां चुनावन ने आया 2004 में मेरी चुनावी सवा थी सोनिया गांदी जी विशेश सूप से यहां पर आई थी दौसा कॉलिज में हमारी सवा थी उनकी सवा से जो आशरवाद हमको मिला मुझको मिला मैं मातर 26 साल की उमर में यहां से सांचत बन कर गया था मैं आज इस मौके पर सुनिया जी का भी और छेट की जन्ता का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि दौसा की पहचान आज देश भर में कॉंग्रेस की एक मजबूत गड़ के नाम से हो गई है और आप लोगों का श्रेज आता है इसलिए आपकी जिम्मेदार्य बढ़ गई है आपका दाई तो बढ़ गया है पूरा देश देख रहा है कि राजिस्थान की जन्ता की करवट बदलेगी जब मुश्किल समय आता है आप लोगों ने मुझे और हम सब को आशिरवाद दिया प्यार दिया जब दिक्कत का समय आया अच्छे समय में खुशियों में सब सामिल होते हैं लेकिन दुख परिशानी कठनाई में सिरफ अपने सामिल होते हैं और यहां का जो संबंद एस आज प्रियंका जी मारे बीच में आई हैं राहुल गानी जी मारे बीच में याता करकर गए थे इस छेद के जन्टाने हमेशा कॉंगरेस पार्डी को मदद कर रही है हम लोगों ने बड़िया काम किया है आपके बीच में जो विकास हुआ है हमारे मंत्री जिले के 2-2-3-3 म विदायक हैं, समने मिलकर आपका विकास किया है, आज हम उम्मीदाब से करते हैं, कि सबा के बाद एक ऐसी लहरे जलेर्ज पुरे छेत्रिम होने चाहिए, कि एक एक सीट कॉंगेस पाड़ी जीत का जानी चाहिए, एक एक सीट पर यहाँ पर उम्मीदाब कॉंगेस पाड़ी महबत की दुकान खोलनी हैं, अब तो महबत की चर्चा कल भी हो गई, आज भी हम लोग कर रहे हैं, महबत आपस में जोडनी हैं, सब लोगों वो साथ लेकर चलना हैं, और प्रियंका जी, आपके हर बार राजिस्तान बराने से, कॉंग्रेस का वोट लगातार बढ़ता जा हैं, बाजपा के लोग चिंतित हैं, परेशान हैं, घबराए होएं हैं, समझ में नहीं आ रहा किसको कहां पर टेकर दें, वो सब लोग जानते हैं कि इस बार कॉंग्रेस मजबूती से चुनाव लड़े हैं, सब एकता से चुनाव लड़ेंगे, और बाजपा की जूट और पाखंड की राजनीत को समाब्त करने का जो शान आएगा, वो 25 रिवंबर को जब वोट पढ़ेंगे, एक एक वोट कॉंग्रेस पार्टी को मिले, ताकि भारी भाहुमत के साथ राजिस्थान में बितिहास कायम करें, और कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनाएं, मैं एक बा ताकि तरह साश्वास दे सकता हूँ, आप सब इतनी भारी ताडाज में आएं, आपका धन्यवाद करता हूँ, और एक बार, क्योंकि हाँ, ये पुरा देश देख ले, पुरा परदेश देख ले, राजिस्थान की जन्ता, दोसा की जन्ता, कॉंग्रेस पार्टी के साथ है जोड़ा नारा लगाना हाथ खड़े करके दोनों, कॉंग्रेस पार्टी, कॉंग्रेस पार्टी, कॉंग्रेस पार्टी, बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद, राम राम साथ